हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं GK Nice YouTube चैनल। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो व्याख्या सहित होंगे और आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? आप सभी जानते हैं मेरठ से प्रारंभ हुआ था। तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आपको बता दें 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ये विद्रोह स्टार्ट हुआ था। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ये विद्रोह स्टार्ट हुआ था मेरठ से और 20 जून अठारह सौ अट्ठावन को ख़त्म हो गया था। 20 जून अठारह सौ अट्ठावन को ये विद्रोह ख़त्म हो गया था। कहाँ से प्रारंभ हुआ था? मेरठ से, और 20 जून को ख़त्म हो गया था अठारह सौ अट्ठावन में। और इस विद्रोह के पीछे मुख्य व्यक्ति सैनिक थे। आप सभी जानते हैं चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से मना कर दिया था सैनिकों ने, जिस कारण से ये विद्रोह स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण था। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो सिपाहियों के बीच अफवाह फैल गई थी कि जो कारतूस है, जो गोलियां हैं, उनमें सुअर और गाय की चर्बियों का इस्तेमाल हुआ है, तो इस कारण से ये अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था ये स्टार्ट हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार किया था? तो आप सभी जानते हैं वो पहले व्यक्ति थे मंगल पांडे। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मंगल पांडे। आपको बता दें इनका जन्म हुआ था 19 जुलाई 1827 को। मंगल पांडे का जन्म हुआ था 19 जुलाई 1827 को, ठीक है, और मृत्यु हुई थी 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इनकी मृत्यु हो गई थी फांसी से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल पांडे जिसने अकेले अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया संबंधित था, यानी कि मंगल पांडे कौन सी बटालियन के सैनिक थे? तो चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री बटालियन के वे सैनिक थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो जिन्होंने सूत्रपात किया था। तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? तो इन्होंने किया था लखनऊ से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा लखनऊ। देखिए बेगम हजरत महल ये अवध के शासक वाजिद अली शाह की पहली पत्नी थी। इन्होंने लखनऊ को अंग्रेजों से बचाने के लिए इनके खिलाफ विद्रोह किया और इन्होंने जो है अपने नाबालिग पुत्र को गद्दी पर बिठाया जिनका नाम था बिरजिस कादर, ठीक है, और सैनिकों से अंग्रेजों की सेना से इन्होंने मुकाबला किया।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ये हुई थी लॉर्ड कैनिंग के समय में। तो सही आंसर यहाँ पर बनेगा ऑप्शन सी लॉर्ड कैनिंग। ये भारत के प्रथम वायसराय थे और अठारह सौ अट्ठावन का आपने एक्ट पढ़ा होगा, गवर्नर ऑफ इंडिया अठारह सौ अट्ठावन एक्ट, इन्हीं के समय में ये एक्ट पास हुआ था, ठीक है, और तभी से ही वायसराय इनको घोषित किया गया था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के निम्न नेताओं में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया? आप सभी जानते हैं, मंगल पांडे ने दिया था। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, मंगल पांडे। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो अपना बलिदान दिया था सबसे पहले मंगल पांडे ने दिया था। आठ अप्रैल को इनको फांसी दे दी गई थी अंग्रेजों द्वारा, आठ अप्रैल को इनको फांसी दे दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर से सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? तो क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कानपुर से जो नेतृत्व किया था वो टट्टे टोपे ने किया था। कितने? टट्टे टोपे ने। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तात्या टोपे अठारह सौ चौदह को इनका जन्म हुआ था और अठारह सौ उनसठ को ये शहीद हो गए थे और कानपुर से इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था। तो सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? तो इनमें सबसे महत्वपूर्ण तत्व था हिंदू मुस्लिम एकता। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, हिंदू मुस्लिम एकता। देखिए अठारह सौ सत्तावन में भारतीय स्वतंत्रता के पहले युद्ध यानी जिसे भारतीय विद्रोह भी कहा जाता है में भारत में हिंदू और मुस्लिम मिलकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय बन गए। इस दौरान कई हिंदू मुस्लिम नेता हुए जैसे रानी लक्ष्मीबाई, बहादुर शाह जफर, नाना साहेब, बेगम हजरत महल, मिर्जा मुगल और जंग बहादुर राणा। ये सभी मिलकर जो है इन्होंने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किया था अंग्रेजों के खिलाफ। तो हिंदू मुस्लिम एकता महत्वपूर्ण तत्व था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी लक्ष्मीबाई का मूल मूल नाम क्या था? मणिकर्णिका। मूल नाम था मणिकर्णिका। ऑप्शन है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। मूवी भी आई थी मणिकर्णिका। तो फ्रेंड्स लक्ष्मीबाई जिनका जन्म वाराणसी में हुआ था उन्नीस नवंबर अठारह सौ अट्ठाईस को, और इनके बचपन का नाम था मणिकर्णिका, लेकिन लोग इनको प्यार से मनु के नाम से जानते थे। किस नाम से? मनु के नाम से। कभी कभी आपको मनु नाम भी मिल जाएगा, ठीक है। और इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी उसमें भाग लिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग ने, देखिए भारत में जो शिक्षित मध्यम वर्ग था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उन्होंने भाग नहीं लिया था। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में तटस्थ रहे। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? देखिए उस टाइम जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे लॉर्ड पामस्टोन थे। कौन थे? लॉर्ड पामस्टोन थे। भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो रही थी उस टाइम इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे लॉर्ड पामस्टोन। उस टाइम पे इंग्लैंड में आम चुनाव हुआ था और ये प्रधानमंत्री बने थे और इन्होंने हाउस ऑफ कॉमन्स एक विधेयक प्रस्तुत किया था, जिसको हम द्वैध शासन प्रणाली, इसके दौरान द्वैध शासन प्रणाली के दोषों पर जोर दिया गया था और ईस्ट इंडिया कंपनी का अंत कर भारतीय प्रदेशों का शासन प्रबंध इंग्लैंड की सरकार के हाथों में से स्थानांतरित करने का प्रस्ताव रखा गया था, यानी कि भारत आज़ादी की ओर का जो प्रस्ताव रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्मिलित कीजिए। यहाँ पर विद्रोह के क्षेत्र और विद्रोह के नेता दिए गए हैं, कूट आंसर बताना। देखिए मेरठ विद्रोह का नेता था कदम सिंह, दिल्ली का जो था विद्रोह नेता वो बहादुर शाह जफर सेकंड मुगल शासक रहे हैं, अंतिम मुगल शासक, और हरियाणा से थे राव तुलाराम और बरेली से थे खान बहादुर खां। यानी कि यहाँ पर कूट आंसर बनेगा एक दो तीन चार, ये हमारा कूट आंसर बनेगा, तो सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया? देखिए अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था पंजाब से जो विद्रोह किया था वो नामधारी सिखों ने किया था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। इन लोगों को हम कूका के नाम से भी जानते हैं। कूका आंदोलन हुआ था, वही ये आंदोलन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का। तो नामधारी सिखों के नाम से हम इनको जानते हैं और सशस्त्र विद्रोह को कूका विद्रोह के नाम से हम पुकारते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? देखिए इनका देहांत जो हुआ था 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को हुआ था, 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को, लेकिन यहाँ पर आंसर में जो है गलत दिया गया है, ठीक है। तो 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रख्यात भारतीय इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को क्रांति नहीं माना है? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा C R Majumdar, option C सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पील आयोग, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पील आयोग। देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा सेना के पुनर्गठन के लिए स्थापित पील आयोग की रिपोर्ट पर सेना में भारतीय सैनिकों की तुलना में यूरोपियों का अनुपात बढ़ा दिया गया।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मिर्जा गालिब। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा मिर्जा गालिब। देखिए मिर्जा गालिब के कई चित्र जो है और पत्रों जो है अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था किताबों में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मौलवी अहमदुल्ला शाह। मौलवी अहमदुल्ला शाह, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो ये अंग्रेजों का कट्टर दुश्मन था, ऑप्शन ए सही आंसर। देखिए आपको इस इनके बारे में बता दें, मौलवी अहमदुल्ला शाह ने फैजाबाद में विद्रोह को अपन विद्रोह किया था अंग्रेजों के खिलाफ, और ये अंग्रेजों के कट्टर दुश्मन थे। तमिलनाडु में अकाट में के रहने वाले थे और उसके बाद ये फैजाबाद में आकर बस गए थे, ठीक है। और इन्होंने क्या किया था, अंग्रेज़ों को भारत से बाहर खदेड़ा था, खदेड़ दो। और इनके बारे में अंग्रेज़ों ने कहा कि आदम में साहस के गुणों से परिपूर्ण और दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति तथा विद्रोहियों में सर्वोत्तम सैनिक हैं, और इनकी गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार ने पचास हजार का इनाम भी रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जगदीशपुर के राजा थे। सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह। जगदीशपुर के राजा थे, जमींदार थे, और अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें इन्होंने भाग लिया था और 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और बिहार का सिंह भी इनको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? देखिए बिहार में जो किया था वो कुंवर सिंह ने किया था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह। देखिए जगदीशपुर जो है वो बिहार में है, ये घुमा फिरा के क्वेश्चन दे दिया गया, दोनों एक ही क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर जगदीशपुर पूछ लिया और यहाँ पर बिहार में पूछ लिया, जगदीशपुर बिहार में ही है, तो कुंवर सिंह इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? तो ये दी थी जेम्स अल्ट्राउम व डब्ल्यू टेलर ने। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दो व चार, ऑप्शन डी दो व चार यानी कि साहूकार और जमींदार, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था। देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह बहुत बड़े क्षेत्र में फैला हुआ था और इसे जनता का व्यापक समर्थन प्राप्त था, फिर भी पूरे देश को यह भारतीय समाज के सभी अंगों और वर्गों को अपनी लपेट में नहीं ले सका। यह दक्षिणी भारत तथा पूर्वी पश्चिमी भारत के अधिकांश भागों में नहीं फैल सका। भारतीय रजवाड़ों के अधिकांश शासक और बड़े जमींदार इससे अलग रहे, यानी इस विद्रोह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉनिंग। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गडकरी विद्रोह 1844 का केंद्र था। सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कोल्हापुर। ऑप्शन बी सही आंसर होगा कोल्हापुर। गडकरी विद्रोह अंग्रेजों के खिलाफ किया गया था। 1844 ईस्वी में महाराष्ट्र में गडकरी जाति के सैनिकों ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह को अंजाम दिया और गडकरियों ने सनमगढ़ तथा भूदरगढ़ के किलों को भी जीत लिया था और बाद में दिनों में अंग्रेजों ने इस विद्रोह को कुचल दिया और किलों पर फिर से उन्होंने किलों को प्राप्त कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता, नेता कौन था? देखिए बरेली का जो नेता था खान बहादुर था। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। बरेली में खान बहादुर ने विद्रोहियों का नेतृत्व किया और खुद को नवाब घोषित किया। संपूर्ण रुहेलखंड के यही नेता थे। कैम्बेल ने यहाँ विद्रोह का समापन किया और खान बहादुर को फांसी की सजा सुनाई। विद्रोह के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री पामर्स्टन थे और भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी का जो पहली लड़ाई थी अठारह सौ सत्तावन में किसने भाग नहीं लिया था? सो फ्रेंड्स क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भगत सिंह। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा भगत सिंह। देखिए भारत भगत सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में भाग नहीं लिया था। भगत सिंह को सांडर्स हत्याकांड और लाहौर षड्यंत्र के लिए सुखदेव राजगुरु के साथ 23 मार्च 1931 को फांसी की सजा हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों से संघर्ष किया? सो शहादत खान। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.